गुट मॉर्ण शुरेंट्स तुड़े वी इंपॉर्टेंट टॉपिक और इस चैप्टर एरिकल्चर इस वाट इस इंपक्ट ऑफ ग्लोबलाजेशन ऑन एरिकल्चर इन इंडिया वी नो दैट इंडिया के कॉंटेक्स्ट में जब भी हम बात करते हैं फूड सिक्यूर्टी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉस्चर बन जाता है बिकर्ज हमारी पॉपलेशन बहुत बहुत जादा है और हमारे पास जो फार्म लैंड्स हैं उन पर डे बाई डे प्रेशर बहुत इंक्रीज होता जा रहा है क्योंकि ऐसे बहुत सारे माजिनल फार लोगों तक food security को ensure करने के लिए government ने बहुत सारे initiatives उठाये हैं उन्ही initiatives की वज़र से हमारे economy को open up किया गया 1990 में और उसके बाद हमने देखा कैसे इंडिया में globalization का process इंडिया में आया और इसका एक बहुत बड़ा impact हमारे agriculture पे भी पड़ा है तो इस chapter में जो important topic है globalization उसको आज discuss क के impact को देखते है कैसे इसने इंडिया अगरिकल्चर को भी impact में इंडिया अगरिकल्चर को effect किया है तो लेट्स कंटिनू इस सबसे पहले तो students आज हम समझेंगे की globalization होता क्या है then we'll discuss what what are the impact impacts of globalization on Indian agriculture first look here it is the integration of domestic economy with global economic and economic activities of one country affect other countries कहने का मतलब है हम क्या कर रहे है अपनी economy को world की दूसरी economy के साथ integrate कर रहे है integrate करने का मतलब होता है जोड़ना जब हम अपनी economy को दूसरी countries के economy साथ जोड़ेंगे इसका मतलब हम trade trade को improve करेंगे trade को बढ़ाएंगे साथ में जो scientific methods या scientific tools जो वो इस्तमाल कर रहे हैं agriculture या किसी other fields में उसको हम वहां से उनसे हम inspire होकर उनके contact में आकर उन चीरों का इस्तमाल हम अपनी country में भी करना शुरू करेंगे यह होता है आप देखो आज world बिल्कु ग्लोबलाइज है तो आज देखो world की सारी leading companies हमारे country में भी काम कर रहे हैं ना सिर्फ mobile phones electronics बल्कि agriculture के field में भी यह होता है तो इसका क्या इसका एक example अगर हम historic point of view से देखे तो आपको पता है कि इंडिया में बहुत सारे लोग जैसे Dutch Portuguese यह सब इंडिया में क्यों है for the trade उनका जो जो प्राइमा फेसी जो में जो उनका motive था वो हैं trade करने का ही था क्योंकि यहां की spices है वो बहुत ही famous थी आप देखो मैंने इसमें एक टिक राका है spices were exported to other countries mainly European countries cotton again exported to those countries like England indigo was also exported so आपने देखो कि हमारे जो history में भी हमने देखा है कैसे इंडिया की communities के demand बहुत जादा है लेकिन after independence हमारे जो policy maker से उन्होंने इस पर उतना ध्यान नहीं दिया और हमारे economic को उतना open up नहीं क्योंकि हमें डर था कि फिर से ऐसे लोग अगर हमारे country में आते हैं तो कहीं हमें फिर से एक बार गुलामी ना देखना पड़ जाए लेकिन 1990 में government को ये feel होता है कि globalization बहुत important इंडिया के लिए हमारे economic थोड़ा open up करना चाहिए ताकि जो दूसरी companies हैं दूसरी countries हैं उनसे भी हम कुछ फाइदा कर जाके और जो इतना बड़ा international market है इसका भी इस्तमाल हम कर सके तो क्या impact हुआ when 1990 when globalization came to India तो after the globalization came to India Indian agriculture is exposed to new challenges here I have written that Indian agriculture is exposed to new challenges globalization के आने के बाद जो इंडियन agriculture है उसको नए challenges face करने पड़े क्योंकि आपको international market में अपनी commodities को अपने products को रखना है और quality भी maintain करनी होती है as well as the price also तो यहां पर Indian farmers को problems होनी शुरू हो गए क्योंकि हमारे लिए अगर पूरा world एक market है तो उन companies के लिए उन countries के लिए आज भी monsoon पर बहुता dependent है बहुत सारे ऐसे tools हैं जो conventional है method हमारा conventional है scientific method नहीं इस्तमार हो रहे हैं बहुत सारे ऐसे pockets इंडिया में या due to lack of money proper financing options ना होनी की वज़ा से जो farmers है बहुत सारे marginal farmers है तो देखा जा रहा है कि इंडिया जो है इंडिया के farmers जो है especially in agriculture दे आर अनेबल टू कम्पीट इन ग्लोबल मार्केट इस्ट्रेंट्स आपको याद होगा लास्ट वीडियो में डिसकस कहा था subsidies के बारे में कि कोई भी country अगर subsidy देती है farmers को तो अगर वो subsidy continue से तरह बनी रहे तो यह हमाँ GDP का बहुत बहुत हिस्सा चला जाता है subsidy के और उससे government को फायदा बहुत कम होता है लेकिन जो developed countries उनके पास पैसा बहुत जादा है और वो क्या करते है कि वे अपने farmers को maximum subsidies देते हैं इससे क्या होता है जो cost of production of those crops या जो agriculture products है उनका जो production cost होता है वो बहुत कम हो जाता है क्योंकि उन्हें maximum चीज़े subsidy में मिलती है very high subsidy because they are developed countries उनकी economy condition बहुत अच्छी है but developing countries like India यहां पर आप देखोगे कि developing countries में जो income है GDP का एक बहुत बड़ा हिस्सा चला जाता है जो हमारे economy के लिए अच्छी बात नहीं है कि हम हर बार subsidy दे लेकिन हमारे farmers बहुत marginal farmers बहुत अच्छी नहीं है तो देखा गया है इसकी वजह से भी जो developed countries के प्रड़क्ट्स हैं जो agriculture products हैं जो crops हैं उनका rate जो होता है हमारे country के product से काफी कम होता है जिसकी वजह से उन्हें market ब when it came to India बट एक अच्छा अच्छा objective है इंडिया farmers को कि अगर government अच्छे से ध्यान दे और उन्हें सही इंप्लिमेंट्स, tools, higher liberty of seeds, green revolution, gin revolution इन सब चीजों को implement करके हम अगर neck to neck stand कर सकते हैं in world market, international market तो ये हमारे future के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि एक huge market available हो पाएगा हमारे इ से उनका development भी अच्छे सोगा country strong होगी और साथ साथ हमारे economic condition भी अच्छी हो जाएगी क्योंकि हमारा agriculture बहुत important है हमारे survival के लिए sustainability के लिए बहुत important है agriculture का अच्छे से developed होना और इसको profitable होना भी बहुत ज़्याजा जरूरी है तो students आपना देखा एक तरप तो हमारे पास बहुत बड़ा market available है लेकिन Indian agriculture कुछ problems को face कर रहा है that's why the topic is here that Indian agriculture is at the crossroads so there should be more initiative more endeavors by the government there should be new thrust which is required it means agriculture को uplift करने के लिए promote करने के लिए एक बार फिर से green revolution type किया revolution के है या पुरे energy के साथ government हो काम करना चाहिए and they should try to make it profitable अगर farmers को यह profitable नहीं होगा तो जो हमारे farming activities या country में धीरे धीरे वो कम हो जाएगी bleak होते चली जाएगी so new thrust is needed it should be made profitable these all points will be very very helpful to you in writing answers in examination also okay so these points are very very important आप उनको note कर लिजीगा और इसको पढ़ने के बाद books को जुरू पढ़िएगा third point is improvement in the condition of marginal and small farmers आपको पता है मारे country का बहुत बड़ा हिस्सा ऐसे farmers को बिलॉंग करता है जो marginal फार्मसरे जिनकी income बहुत लो है बहुत small farmers उनके पास जो area है जो इस area को cultivate करते है that area is also very small it is around average देखे तो half a tier जो कि land holding के मामले में बहुत ही small है half a tier is very small when compared to countries like America so there should be improvement in the condition of these farmers green revolution it is under controversy reason यह है कि green revolution की वज़े से कुछ disadvantages भी देखेगा है इसे कुछ states को बहुत जादा फायदा हुआ है और कुछ ऐसे भी states है जो आज भी वहीं खड़े हैं जहां वो 40 years ago खड़े थे इसका मतलब इसको पूरे country में एक समान universal form में लाने के लिए कि सबको फायदा हो उसके लिए बहुत कोशिस करने पड़ेगी और भी ऐसे बहुत सारे प्रॉलम से जो ग्रीन डिलिप्शन की वज़ा से या बहुत जादा अरिकल्चर अक्टिविटीज की वज़ा से हमार सामने आये हैं बिकास इस वाद का भी ख्याल अखना है कि जो लांड इतना इंपार्टन रिसोर्स है यह बिद्रेड होना चाहिए दू कि यह दो ऐसकी यूष ऑाद रिसोर्स हाद रड राड प्रॉल्स एम जा से अधने इंप्री खी शुम्र्चर का डिलिप दो बिलिए साथ से लिए जोगिख शॉष खाद रिर टॉन जाने लांड रिस्टा चाहिए इस जाड वाद्टिश बिल्यांना बीडिटीश ट there is loss of biodiversity a single type of crop is able to grow and due to this there are various small crops insects they are not able to breed तो इसकी वज़र से भी biodiversity का loss देखा गया है जो की in coming few years यह बहुत बड़ा impact हमार एरिकल्चर पे हमारे biodiversity पर इसका हो सकता है next one is gene revolution gene revolution इसलिए क्योंकि India is tropical country है तो ऐसे high-end variety of seeds को अपनाया जाए जो less water में और almost किसी भी India में जो भी area है जिसमें harsh climate है या जो climate होड़ा different है टफ है उन areas में भी ऐसे crops grow किये जा सके इसके लिए बहुत develop बहुत research की जववत है ताकि हम gene revolution के थूँ हम अपने एरिकल्चर को improve कर सके और उन areas में भी हम production कर सके crops का gene area में production बहुत ही लो है क्योंकि इससे क्या होगा India में जो gross जो net zone area है gross zone area दोनों में बहुत increase होगा and it is it is absolutely going to benefit the Indian agriculture so these were the points which you have to keep in your mind while writing answers इसके बाद एक important topic आता है कि India को क्या organic farming के और सोचना चाहिए as our population is increasing land holdings are becoming smaller and smaller so it is not profitable to grow traditional crops on these holdings तो कहीं न कहीं organic farming बहुत important role play कर सकता है because there is no use of fertilizers and pesticides and it is environment friendly और जो भी हमारा future है farmers का वो bright डिखता है because ना से फिए हमारा बाद अबसेटी को करेगा बलकी एक different way में safe safe way में Indian agriculture को आगे बढ़ाया जा सकता है now last topic that I have written here why there is need to diversify the cropping pattern there should be diversification of cropping reason है अगर हम diversification of cropping करते हैं तो it will increase the income of farmers so there will be increase in income of the farmers there will be reduction in environmental degradation मालनों farmers ने जो traditional crops लगाया उसके बाद वो organic farming भी कर रहे है तो अब इसी बात है by diversity का जो loss हुआ था वो फिर से reverse हो सकता है और कोई नुकसान हमको होगा नहीं environmental degradation नहीं होगा ऐसे बहुत सरे crops हैं like herbs, fruits, etc जिनको बहुत less water चाहिए होता है इसको अगर अपनाते हैं तो उन areas में जहां water available बहुत कम है उन areas में भी हम agriculture कर सकते हैं and there are wide range of high value crops that can be grown in diverse climate there are various crops जिनकी value बहुत high है इंटरेशनल मार्केट में इवन इंडिया में भी और इनको grow करने के बाद हम ना सिर्फ अच्छा पैसा कमा सकते हैं बाकि उन diverse climatic situations में भी agriculture को increase कर सकते हैं जहां पर पहले agriculture practice बहुत कम होता था so these were the important points of this chapter this chapter is over in next video we'll discuss about some important points or we'll try to complete our map work thank you